आपके साथ मैं हूँ अंकिता अपसे कुछी देर में चंद्रियान 2 की जर्ये अंत्रिक्ष की दुनिया में भारत एक और इतिहास रशने वाला है भारत का चांद पर दूसरा महतवकांशी मिशन चंद्रियान 2 आज दुपहर 2 बचकर 43 मिनिट पर रवाना होगा चंद्रमा पर भेज जाने वाले भारत के दूसरे यानकी रविवार शाम 6 बचकर 43 मिनिट से शुरू हुई उल्टी गिनिती जारी है चेनी से लगभग 100 किलोमीटर दूर आंदरप्रदेश में श्रीहरी कोटा के सतीश धवन अंतरक्ष केंद्र में दूसरे लॉंच पैट से चंद्रियान 2 का प्रक्षेपन किया जाएगा चंद्रियान 2 का प्रक्षेपन किया जाएगा विकरम विक्रम तै массा ही जाएगा की जाएग से लेखन नवस्कारिटी टुम्सके करता हूज ञे नाथ बनाव प्रशोंचे टूनावर प्सकारफ लिए अजय प्रश्शे टूनावीन टूने टूंज साथर्ट करदी एक है को रहे हैं वहती हैंनोने इन पर्शित प्रूंट कर देक घ्लीडर्यान टूरीज के पर नहीं अजय a lunar orbit gradually over a few days the spacecraft will be brought closer to the moon in hundred by hundred kilometer circular orbit to five lunar burns while the orbiter will continue in this orbitgende will separate and D boost two hundred by play Warningism lunar orbit where it will remain for इस्ट पहरा प्योर्ट इस युटा नाय जाने खर अजै पहरा गार्ज कमरा पय अज़ और कोड़ ऑ्सी आज लिए आप्ट अर्जा यूब इस जाव में जाज़ इस कहाँ लाई टुटा अपूर बेस्टर्श इस इस अलत इंट जाने रख इस लांटेड विखने बिट आपको एकोनर सुरफिक्स औ्डटुली उचुम्स तबता है लुनार खाउस्फेर और जब उस और फाउस्ट रुट्साइन, और रॉटाज कुल्ध और रहाँ झाल, एपने ऐसे दुट्रियों कुल्भाइब कर शोड्यां कुल्या फिर धुट्स रुल्टाइब Chandraiyan 2 will attempt to answer questions on yet unexplored lunar surface and open the possibilities of using the moon as a platform for further exploration of the solar system and beyond where this India with QUT of प्रावर्स इन स्पेस टेक्नोलजी और इस कमित्मेंट तो हुमानिटी अभी आप एक चित्र देख रहे हैं जिसमें आपको इनमेशन के दवारा हमारी उपकरा कैसे चांद की तरफ गया है और इसके बाद में विक्रम रोवर कैसे उस भूतरा इस समय काउंट डाउन का 3-11 मिनिट है और आटोमेटिक लांस सेक्वेंस शुरू हो चुका है आईए अब हम यह जानने की कोशिश करते हैं कि 3,850 किलोगराम भार वाले चंद उपकरा 2 को प्रिछेपित करने के लिए रांकेट की सरचना क्या है यह एक तीन चुर्णों वाला हमारा सबसे भारी प्रमोचनियान है यह प्रमोचनियान भूतल अंतरण कच्छा यानि जीटियों में 4,000 किलोगराम के पगरों को प्रिछेपित करने की छमता रखता है इसकी सदक्चा में दो थोस नोदक स्टैपान चरण S200 इसके मुख द्रवे नोदन भूस्टा चरण L110 के दो नोवर समाकालित है प्रतेक ठोस नोदक स्टैपान चरण में लगबग 205 टन कंपोजिट सॉलिट प्रवे नोवर करता है इस चरण की लंबाई लगबग 26 मीटर और व्यास 3.2 मीटर इस नोदक के चरण का भार करीब 237 टन है 266 सेकेंड वाले विशिस्ट आवए ठोस चरण को 130 सेकेंड तक प्रवे नोवर करता है इस प्रवरोड से 640 तन भारवाला ये राकेट ऊपर उड़ता है यसे यसे थोस नोदक पुझुलित होता जाता है इसकी गती बढ़ती जाती है On your screens, Chairman ISRO, Dr. Shivan, flanked by Director of Shatish Davan Space Center Now again a view of Mark III on the launch pad, undergoing final checks The GSR Mark III is the heaviest and the most powerful launch vehicle made by ISRO It has the capability to launch 4-4.5-ton satellites into GTO and about 8-2 ton-ton in low-earth orbits The GSR Mark III consists of two solid S200 strap-ons attached to a liquid L110 core and a cryogenic upper-stage C25 The total length of GSR Mark III is 43.5 meters The spacecraft being launched today, the Chandrayaan-2, has several science payloads to expand the lunar and the scientific knowledge through detailed study of topography, seismography, mineral identification and distribution, surface chemical composition, thermophysical characteristics of topsoil and composition of tennis lunar atmosphere leading to a new understanding of the origin and evolution of the Moon On your screens, a shot of the VVIP gallery, the orbiter payloads will be conducting remote sensing observations from 100-kilometer orbit while the lander and rover payloads will perform in-situ measurements near the landing site A few words about the launch sequence to be followed today At the liftoff, with the timeline as T is equal to 0 seconds, the two solid strap-ons named S200 will get ignited on ground Then, when the S200 thrust starts to fall and enter the tail-off region and the vehicle acceleration falls to a level of 23 meters per second square At about 110.8 seconds from liftoff, the L110 stage is ignited in air At the L110 stage ignition command, the vehicle is in an altitude of 44 kilometers and it has attained an initial velocity of 1.74 kilometers Another about 20 seconds later, at about 131.3 seconds from liftoff, the S200s burn out and separate At S200 separation, the vehicle altitude is 62 kilometers and the vehicle velocity is about 2 kilometers per second Ten seconds after S200 separation, the closed-loop guidance is initiated for the vehicle to ensure the precise path to its final orbit That is, here onwards, the vehicle continuously compares its current state with the targeted end conditions and follows the commanded path to achieve them During the L110 burning phase, when we reach an altitude of 115 kilometers, the payload fairings are separated This happens at about 204 seconds from liftoff The L110 stage is commanded to be shut off by guidance at 305.7 seconds from liftoff on reaching its end target conditions It is separated at 308.8 seconds, the altitude here is 171 kilometers and the vehicle velocity is 4.61 kilometers Finally, the cryogenic stage is ignited at 2.4 seconds after L110 separation That is, about 311 seconds from liftoff and it burns to depletion The burn to depletion is sensed at an acceleration threshold of 13.7 meters per second square and C's 25 shut-off command is issued This happens at about 9.59 seconds from liftoff, that is, about 16 minutes from liftoff By this time, the orbital conditions are achieved The C25 burns in this mission for 6.48 seconds And the velocity at injection altitude of 182 kilometers is 10.3 kilometers per second And the required orbital conditions of 172 kilometer perigee and 39,120 kilometers apogee has been achieved 15 seconds later, at 974.3 seconds from liftoff The Chandrayaan-2 will be separated from the launch vehicle and injected into GTO We will show to you the live injection of Chandrayaan-2 into orbit by the help of onboard cameras on the launch vehicle As I mentioned, as I mentioned, our two heavyweight TOS Nordak rockets are the S-200 They call the S-200, the rocket from its promote to its promote The rocket is up to its promote And the rocket is up to 130 seconds, but in 110 seconds, the rocket is down to its promote But in 110 seconds, the rocket is down to its promote And the rocket is down to its reach In that moment, the rocket driver is down to 44 kilometers and has on 1.752 kilometer per second By the impact of the rocket ship In this moment, the rocket is allacs The rocket is automatically changed With its arrival on the rocket's rise The rocket is returned to 131.3 seconds And the rocket is up to the rocket's In this rocket's rise And the rocket's rise The rocket's rise कोर मुक कोर दरव नोदक चरण की लंबाई लगबग 21 मीटर और व्यास 4 मीटर और इसमें 115 टन दरव नोदक US-25 और N-204 को अलग-अलग टैंकों में बरा जाता है इन सब को मिलाने से चरण का भार 125.6 टन है इस चरण के दोनों इंजन के साथ 1598 किलो टन अनि लगबग 113 टन फोर्स का प्रणोट लगबग प्राप्त होता है और ये इंजन 195 सेकेंड तक 293 विशिश्ट आवएक के साथ पलान करता है जैसे ही राकेट वाइमेंडल में 115 किलो मीटर की उचाई पर पहुसता है उसी समय 5 मीटर व्यास वाली हीट शील को राकेट से प्रदक कर दिया है उस समय इसकी गती लगबग 2.6-3 किलो मीटर पर सेकेंड होती है मुग को राकेट का एल वंटन द्रवनदक चरण के दोनों इंजनों को 194.6-8 सेकेंड तक जलने के बाद बंद कर दी जाते हैं उस समय राकेट की प्रत्वी से उचाई लगबग 171 किलो मीटर और वेग 6 किलो मीटर पर सेकेंड और ये समय लांच एक टी प्लस 305.4 सेकेंड पर होता है इस राकेट को मुख राकेट से 308.8 सेकेंड पर पतक कर जा जाता है तीसरा चरण जो C-25 क्राइजनिक के C-20 इंजन को लांच से 310.9 सेकेंड पर पजलित करते हैं और इससे लगबग 196-1965 क्लो 10 न्यूटन का पर पराप्त होता है जो कि लगबग 20 सेकेंड के बराबर है इसके विशिस्टाव एक करीब 442 सेकेंड है C-20 इंजन इस पर पराप्त के साथ में पर पगरा को आगे ले जाता है और लगबग 648 सेकेंड तक पराप्त देने के बाद में जब इसकी गती 10.296 किलोमेटर पराप्त होती है तो इसकी इंजन बंद कर दे जाते हैं उससे में इसकी प्रत्वी से हुचाई लगबग 146.38 किलोमेटर इसकी 15 सेकेंड के बाद में चैनरयान दो पगरा को इससे अलग कर देते हैं और ये 170 गुणा 49,060 किलोमेटर की दीवगा कक्षा में प्रवेश कर देता है इसमें हम लांच से लगबग दो मिनट दूर है और अब आप स्क्रीन पे जो आप देख रहे हैं यहां के जिप्टी डारेक्टर साब बेटे हुए थे और सारे वग्यानिक अपने परामीटर को अपने मॉनिटर के उपर में बहुत ध्यान से देख रहे हैं आभी समय हम लांच से करीब एक मिनट 35 और यह जो अप्चितर आप के उपर दिख रहा है यह दो S200 के बीच में दरवनोदक का L1 तन इंजन है जब इसका प्रजलन होगा तो यह दोनो S200 इंजन यो की मुक कर राकेट के दाएं और बाई हो रहे हैं इनका प्रजलन यहां की कमांड से दिया जाएगा और असका प्रुम ठू 그건 अब रम् 65 सका वी रहे हैं है जाएगा क। मु की बाख प्रों से थास्यार प्रों से बातो?! के कि संट रहे हैं पर्छू रसन फच थैसा Chi SiŃ में पॉन से अप्रों जाएगां के मांड प्रूं düFS! we always design the final rocket trajectory with measured winds and thus the smaller wind variability means not much change from the design trajectory just T-33 seconds to launch the excitement building up here on your screens the close shot of the base of the Mach 3 where you will see shortly the S200s igniting on the ground minus 20 seconds 3 minus 20 18 seconds now now look at your focus on your screen, the last 10 seconds are left, now I will give you a moment for some time 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 I am looking at your screen 2 S200 rocket plus 5 seconds to 테uron Zak product 640 time entin HD Mountain we have a lift-off by 1 it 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 सब्सक्राइब करें एरोकेट अभी हम लोक जोचिश करेंगे है कि आयर का इंफरारी थाइब का वी-वी अमने आए तो बहुत थोड़ा जाए आपको थोड़ा इसके बारे मिट्वाइब कर लोंगा जैसे कि अबी गोश्चना की गई है सारे परामिटर्स सामाने आए कि अच्छाइब कर लोचे दिर अप्रफिश करेंगे लोचेंस इस्ते हैं, आपाने की इस दौबंज बनी बनी तरोब से अंट लीटन इजिए उनिए विल हमने आपन से अब नूस्किया गया है कि लीटन जो किमारा दूसरा मुक रॉके रॉके टैसा इप्नी इसनों गया है उसके दोनों इंजन फ्रॉजीट हो गया है और इसके फ्रॉजलिट होने से अमको करीब ए दो से पोडिट दो अभी खोशना की गई है रेंज ऑप्शन डरेक्ट दवारा की इसका इसकी गटी और वेलास्ट नहीं की सामान आ रही है और ये रॉकेट एस्टोंड़ सप्राइट प्रवामस नार्म एक सो एक थी से किन पर प्रजूलिट किया गया था 10 seconds after the S200 separation the vehicle is now under close-loop guidance the L110 performance is normal the L110 is a twin engine powered high thrust version stage with a specific impulse of 293 seconds अभी आपके स्क्रीन पर दिखा रहे हैं कि दोनों S200 rocket मुक राकेट से कैसे अलग हुए हैं उसका एक विहंगम ड्रिस आपके सामने आ रहा है the on-board cameras capturing the S200 separation जैसा कि आपने देखा जब S200 जो कितना हैवी रॉकेट है उसका जब फ्यूल जलने के बाद में उसको वर्क करने के लिए उपर में तीन रॉकेट और लीचे में तीन राकेट जिनका की थ्रस्ट अलग-अलग है उसने में रॉकेट से इसका पुटत कर दिया है आपके स्क्रीन पे हीट शील को मुख रॉकेट से लग हुआ है उसका दृश्ट आपने देखा बूटिफल वीव फ्यूल जो कि हमारा को रॉकेट है वो सामान रूप से आगे बढ़ता जा रहा है उससी के साथ में आगे के सिटलेट और क्रायो स्टेज कर दिया है यज आ एंगए आजुनाज की फिर्टipा किल स्कारण का टनहां है लधन किलुझा डेंखक टोग्टों का एंधस्वाने लग्टी किलुझ यानान टंग डे ओकलड तो हैंगतो 미だ ja ओक तो दे क्निट आप किल ते लिद्टिन किलुझा गदैना टानन किलुझे and it will be shut off by the guidance reaching the predefined targets for that one are 10. the launch plus 5 minutes and 5 seconds and shortly the L1g will be shut off after the rocket'sanes carry yeah, it has been announced when the rocket cryogenic powers and the L1 rocket is unlikely this has been deflected and I don't know whether you can hear the clappings of the working level scientists expressing their happiness on the ignition of the cryogenic stage the performance of the cryogenic stage is looking normal at this stage the intended path and the actual path falling exactly one over another Now this is the C-20 engine of the C-20 engine it has about 20 tons of power and the viscous torque is about 442 seconds Now this engine will get the power of the car and it will be about 640.8 seconds and it will be about 10.2-9.6 kilometers after that the engine will be stopped and after 15 seconds the upper ground will be changed At this time, its altitude is about 199.9 kilometers and its time is about 390 seconds and its relative velocity is about 4.6 kilometers The vehicle velocity is about 4.7 kilometers that is the initial velocity We are at an altitude of 204 kilometers We have covered a range of 890 kilometers from Shahr and about 405 seconds into the flight time The cryogenic stage is 13.5 meters long with an inner diameter of 4 meters It is loaded with 27.7 tons of cryogenic fuel consisting of liquid hydrogen and liquid oxygen It develops a steady state thrust of about 186 kilonewtons and has a specific impulse of 443 seconds This will burn to depletion in about a total burn of 650 seconds In this mission I will tell you I will tell you that the cryogenic stage is the performance I would like to tell you that the cryogenic stage is about 13.5 meters and its diameter is about 4 meters and its weight is about 32 meters and its weight is about 32 meters and its performance is about 28 meters Now we are about 8 minutes into launch and another 8 minutes we have before the cryogenic stage burn out fully and the satellite is injected. Now, I would like to share with you what happens after we place this Chandrayaan-2 into GTO. Today we will place the Chandrayaan into the geostationary transfer orbit of 180 km by 30,120 km. And on 7th of September, about 48 days from now, the landing at Moon will happen. So what happens in between? Now, after launching it in GTO, to increase the Chandrayaan-2 orbit, so as to make the apogee progressively nearer to Moon, we will have a total of 6 separate burns of Chandrayaan-2 using its own propulsion system. On reaching the perigee for the third time in GTO, the first burn near perigee will raise the apogee altitude to about 47,000 km. And on reaching the 4th apogee, we will burn again to increase the perigee to about 240 km. This 240 km perigee will be held. And then in four different earth burns on different dates and in perigees numbered 6, 11, 16, and 19 around the earth, we will raise the apogee stepwise to 55,800, 71,500, 89,700, and finally 1, 144,000 km. Then, on 14th August, in perigee number 22, a translunar burn will happen and together with the first lunar burn, that is the translunar injection at the earth's perigee, and five days later, the first lunar burn, the Chandrayaan will be placed in a lunar orbit of 120 km by 18,000 km on 20th of August, 2019. Then, in four more lunar burns, on different days, the Chandrayaan-2 will reach its final lunar polar orbit of 100 km circular with orbital period of two hours. This will happen on 1st of September, 2019. Then, by this time, we would have consumed about 1,500 kg of fuel from the Chandrayaan, and the Chandrayaan mass, along with Vikram orbiter and lander Pragyaan, will be about 2350 kg in lunar orbit of 100 by 100. Subsequently, the lunar lander carrying the lunar rover Pragyaan, totally weighing 1480 kg, will separate from the remaining 875 kg Chandrayaan-2, and will be put in a lunar orbit of 30 km by 100 km, in preparation of soft landing on Moon, near its south pole. All the dates mentioned by me are in the Indian Standard Time, and arrived by our calculations based on chosen landing site, and the conditions required for the same. Finally, on 7th September, at 2.58 a.m. Indian Standard Time, the Vikram lander and the lunar rover Pragyaan will soft land on Moon with a velocity of 2 m per second, and after final checks, the 27 kg lunar rover Pragyaan will be deployed on lunar surface. Pragyaan will have a life of 14 Earth days, which is equal to one lunar day. Chandrayaan-2 has a mission life of one Earth year. All the three bodies, that is the Chandrayaan-2 orbiter, the Vikram lander, and the Pragyaan rover, will conduct valuable scientific experiments in the service of our country and mankind. This is what we have done with our mission, which is created by our mission, which is created by our mission, the Orbiter, Lander, and the rover. The Orbiter will be placed in the moon, and will be generated in the moon, and will be generated in the setta generation. The Chandrayaan-2 lander will be placed under Vikram, and the Chandrayaan-2 lander will be placed under Vikram. This Orbiter will be about 2,390 kg, and will generate 1,000 watts of power. प्रवर जनरेट करेंगा इसकी मिशन लाइब करीव करीव एक साल है और यह सो बाइब सो किलोमेटर की लूनर पॉल और राट विट में चकर लगाएगा लेंडर इसको कि हम विक्रम के नाम से भी कह रहे हैं यह इसका गरवजन एक हजाद चाहसो इतर किलो गराम है और यह करी करीछ 650 वाट की पावर जनरेट करेगा इसकी Mission Life एक Lunar Day के बरावर है जो की 14 परिथवी के यानि अर्थडेस के बरावर होता है रोवर इसको कि हम प्रग्यान के नाम से भी प्रग्यान का नाम भी दिया हुआ है ये करीब 27 किलोगराम का है और पचास वाट के पावर जनरेट करेगा और ये मिक्नमम डिस्टेंस करीब-करीब 500 मीटर अपने 14 दिन के प्रवास में इसको तै करेगा इस समय हम अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हमारा जो Cryo Engine C20 है वो prediction और actual पर जो उसका जो trace है उस पर एक दम बराबर भाता जा रहा है और इसकी जो parameter से यहां पर आ रहे है उसकी velocity बराबर बढ़ती जा रही है इस समय जो हमारे यान के उपर में जो camera लगा हुआ था वो प्रत्री का चित्र ले रहा था जैसे कि हम selfie बोलते हैं उसी तरह से अमाने जो यान पर जो camera लगा हुआ है वो अर्थ का फोटो ले रहा था जो भी अपर प्रत्री का अभी रेंज ऑसे ने अनूंस किया कि हमारा रोकेट सामान रूप से आगे बढ़ता जा रहा है और इस समय लाँस करीकरी हम लोग 810 सेकेंड दूर हो गए है और रेंज करीकरी तीनजार 1170 किलोमेटर है तो भारत के चांद पर दूसरे महत्वकांशी मिशन चंदरयान 2 का सफल प्रक्षेपन कर दिया गया है इस रोकी तरफ से और इसी के साथ अंतरिक्ष के दुनिया में भारत एक और इतिहास रचने वाला है और इसी के साथ राजसभा टीवी में इस बुलिटिन में फिलहाल इतना ही आप देखते रहें राजसभा टीवी नमस्कार द्वी सदनिय विधायका की इस धापना को सुझाव किस समिते ने दिया था झाला है